Ishika boutique fashion में आपका स्वागत है। जैसा कि हमने पहले वाले पार्ट में कुर्ती की कटिंग की थी और अब इस पार्ट में हम इसकी सिलाई बताएंगे। अब हम इसे सिलने जा रहे हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि अब हम, मैंने ये पहले चोली काट रखी थी और इसके लिए एक पट्टी काटी थी। अब हम इसको इसमें ज्वाइंट कर देंगे। इस तरह से इसको ज्वाइंट करके इस पर सिलाई लगा लेंगे और ये अंदर को पलट देंगे। फ्रेंड्स, और हमने ये पट्टी लगा ली है। अब इसमें हम छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे। इस तरह से ये कट लगा लेंगे। कट लगाने के बाद हम इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे। इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि हमने ये पलट लिया है, अब हम इसमें प्लेटें डालेंगे। प्लेटें डालने के लिए हमने जो ये बीच में मार्क लगाया था, इससे चार, चार इंच पर टिक लगाएंगे और ऊपर से नापते हुए इस पर रखकर ग्यारह इंच से इस टिक को मिला देंगे इस तरह से। इस पीस को हम दूसरे कोने से मिलाकर इस तरह से रख देंगे और हल्के हाथ से इस तरह से थपथपाएंगे। जैसा कि हमारी ये प्लेट इधर को आ गई है, इधर भी हम टिक लगाकर ये दो प्लेटें डाल देंगे। इस तरह से हम ये प्लेटें डाल लेंगे। देखिए हमारा ये आगे का पीस तैयार हो गया। इसी तरह से हम पीछे का भी पीस तैयार कर लेंगे। देखिए हमारा इसी तरह से दूसरा पीस भी तैयार हो गया है। हमने इसमें प्लेटें डालकर गला। अब हम इन मुड्डों को ज्वाइन कर लेंगे। इस पीस को हम इस तरह से सीधा रखेंगे और इस अंदर वाली साइड जो हमारी सीधी है उसको भी सीधे की ओर रखकर इस तरह से मुड्डे को ज्वाइन कर लेंगे।
फ्रेंड्स, जैसा कि हमने ये मुड्ढे जोड़ लिए हैं, अब इसको हम इस तरह से पकड़कर और इसे ऐसे फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद हम इस पर सिलाई लगा देंगे। ऐसा ही हम इस तरफ भी कर लेंगे। देखिए हमारी सिलाई इस प्रकार से आ जाएगी। ये सिलाई हमारी इस प्रकार से आएगी। अब हम आस्तीनें तैयार कर लेंगे। ये हमारी आस्तीन कटी हुई है। आस्तीन को तैयार करने के लिए हमने यहाँ पर दो इंच, जो कि हम यहाँ पर डिज़ाइन बनाएंगे, दो इंच का टिक लिया है और दो ही इंच हम इधर से भी लेंगे। लेने के बाद इसको हम गुलाई का शेप दे देंगे। आप चाहें तो आप इसे ज़्यादा भी रख सकते हैं, कम भी रख सकते हैं। हम इसे दो बाई दो इंच लेंगे और ठीक प्रकार से गुलाई देते हुए इसको कट कर लेंगे। जैसा कि हमने जो आस्तीन में कट किया था डिज़ाइन के लिए, उसका ये बीच का भाग निकला है। हम इसको इस प्रकार से साइड में रख लेंगे। साइड में रखकर हम इस पर टिक लगा लेंगे। इस तरह से टिक लगा लेंगे और एक इंच पर हम और एक टिक लगाएंगे। इस तरह से एक इंच पर और टिक लगाएंगे। अब इसको हम कट कर लेंगे। अब इसके बीच वाले भाग जो हमने ये टिक लगाए, इसे भी हम कट कर देंगे। जैसे कि हमने पट्टी कट कर ली है, अब इसको हम सीधा रखेंगे और इस पट्टी को सीधी तरफ रखते हुए इस पर सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से इस पर सिलाई लगा लेंगे। जैसा कि हमने इस पर सिलाई लगा ली है, इस पर हम छोटे-छोटे से कट लगा लेंगे इस प्रकार से। फ्रेंड्स, हमने कट लगा लिए हैं। अब इसको हम इस तरह से अंदर की ओर को फोल्ड कर लेंगे। इस तरह से इसको फोल्ड करके इस पर सिलाई लगा लेंगे। जैसा कि हमने ये पलट लिया है, अब इन दोनों साइडों को हम इस प्रकार से थोड़ा सा पलट कर इस पर सिलाई लगा लेंगे। इस साइड को भी और दूसरी साइड को भी हम सिलाई लगा लेंगे। जैसा कि हमने ये पलट लिया है, अब इसकी नीचे की डिज़ाइन बनाने के लिए जो हमने ये पट्टी काटी थी, इस पर हम सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने के लिए इसको हम उल्टा फोल्ड करेंगे और इस तरह से सिलाई लगाते हुए ले आएंगे।
इस पर हमने सिलाई लगाकर और इसको सीधा कर लिया है। देखिए ये हमारी इस तरह से आएगी, एक तरफ को खुला हुआ होगा और एक तरफ को बंद होगा। इसको हम इस तरह से फोल्ड करके इस तरह से कट कर लेंगे। कट करने के बाद अब हम एक और छोटी सी पट्टी काटेंगे। देखिए हमने इतनी बड़ी ये छोटी सी पट्टी काट ली है। इसको इस तरह से हम फोल्ड करके और इस तरह से इस पर सिलाई लगा देंगे। एक तरफ खुला रहने देंगे सीधा करने के लिए। जैसा कि हमने इसको सीधा कर लिया है, इधर से हमारा खुला हुआ भाग है, इसको हम अंदर करके और इस पर सिलाई लगा लेंगे। इसको इस प्रकार से हम अंदर की ओर करेंगे और अंदर की ओर करके हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। ये हमने इतनी छोटी एक पट्टी काट ली है, इसे हम आठ काटेंगे। इन पट्टियों को इतने भाग में हम आठ पट्टियाँ काट लेंगे। चार हमारी एक आस्तीन में लगेंगे, चार दूसरी आस्तीन में। और जो मैंने ये थर्माकोल की गोलियाँ ली हैं, इसको हम इसमें इस प्रकार से रखेंगे। इसे इस प्रकार से रखकर और इसमें धागा लपेटेंगे। इस तरह से इसमें धागा लपेटेंगे। इस धागे को हम थोड़ा दूर तक लपेटेंगे जिससे हमारा ये सिलाई में आ जाए। इस तरह से हमने इसको बना लिया है। इस तरह से हमने ये चार तैयार कर लिए हैं। अब इसको हम एक आस्तीन में पहले लगाएंगे। जैसा कि हमारा ये ये दो भाग है, इसमें से एक भाग को हम लेंगे और इस पट्टी को इसके ऊपर रख लेंगे। रख जैसा कि हमने इस पर सिलाई लगा ली है, इसे सीधा करके इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। फिर इस पर हम फोम फोम की इस तरह से दूसरी पट्टी को इसके ऊपर रखकर और इसके अंदर हम इस तरह से इन थर्माकोल की गोलियों को रख लेंगे। रखकर और इस पर यहाँ पर सिलाई लगा देंगे हम। फ्रेंड्स, हमने इसको इसमें अटैच कर लिया है। अब ये पीछे का बचा हुआ कपड़े को हम इस तरह से काट देंगे। काटने के बाद हमारी ये इस तरह से आएंगी और इस कपड़े को हम इसके ऊपर बिल्कुल इसे मिलाकर रखेंगे और इस पर सिलाई लगा देंगे। इस पर हम डबल सिलाई लगाएंगे ताकि ये हमारा मजबूत रहे। हमने इस पर ये लगा लिया है। अब इसको हम आस्तीन पर ज्वाइंट करेंगे। इस प्रकार से हमारी ये आस्तीन है। और जैसे कि हमने ये दो इंच का काटा था तो हम इस पर भी दो इंच की ही टिक लगाएंगे।
इस तरह से दो इंच का हम इधर लगाएंगे टिक और दो ही इंच का हम इधर लगाएंगे। इधर लगाने के बाद इसको हम इस पर ज्वाइंट करेंगे। इस तरह से इस टिक को इस पर रखकर इधर ज्वाइंट करते हुए ले जाएंगे और इस टिक को इस पर रखकर इधर की ओर ज्वाइंट कर लेंगे। इस तरह से हमारी ये आस्तीन इस प्रकार से आएगी। अब इन आस्तीनों को हम चोली में ज्वाइंट करेंगे। हमारी ये दोनों आस्तीनें तैयार हो गई हैं। अब इस आस्तीन को हम बिल्कुल इस तरह से पकड़कर और बीच पर कट लगा लेंगे। कट लगाने के बाद इसको हम इस तरह से बीच सेंटर पर रखकर और ज्वाइंट कर देंगे। इस तरह से हम ज्वाइंट कर देंगे। इस तरह से इनों को इधर उधर ज्वाइंट कर लेंगे। जैसा कि हमने इन आस्तीनों को जोड़ लिया है, अब हम नीचे की चोली को इसमें जोड़ेंगे। सॉरी, नीचे के घेर को हम चोली में ज्वाइंट करेंगे, लेकिन उससे पहले हम जो नीचे का हमारा घेर है उसको, उसके दोन, दोनों भागों को हम अलग-अलग इस प्रकार से सिलाई लगा लेंगे। नीचे की साइड को इस प्रकार से सिलाई लगा देंगे। जैसा कि हमने नीचे की साइड दोनों पीसों को पलट, पलट लिया है और इसमें बीच सेंटर पर हम कट लगा लेंगे। इस प्रकार से बीच सेंटर पर हमारा कट लगाकर हम चोली को घेर में ज्वाइन करेंगे। में हमने पहले ही कट लगा रखा था, तो इस प्रकार से हम इस चोली को इस कट पर रखकर इस पर सिलाई लगा देंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि हम, हमने ये जो नीचे का घेर है ये दोनों चोलियों में जोड़ लिया है। अब इस पर हम फिटिंग लगाएंगे। फिटिंग लगाने के लिए हमारी आस्तीन की फिटिंग हमने बताई थी साढ़े पाँच इंच। साढ़े पाँच इंच पर हम टिक लगाएंगे और जैसे कि हमने फिटिंग की टिक हमने कट करते हुए ही लगा लिए थे, तो इस टिक को हम इस टिक से मिला देंगे और फिटिंग लगा लेंगे। इस तरह हम नीचे तक फिटिंग दोनों साइडों को लगा लेंगे।
फ्रेंड्स, इस तरह हमारी ये फ्रॉक जो है तैयार हो चुकी है। ये हमारी कुर्ती देखिए कितनी सुंदर लग रही है। इसका शेप फ्रॉक की तरह है। देखिए इसका लुक कितना अच्छा आया है। फ्रेंड्स, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। राधे राधे, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ।